Hello friends, welcome back to my YouTube channel ICC physical education. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Bped 1st semester examination 2016 का पेपर फर्स्ट है history principles foundation and physical education के बारे में। फ्रेंड्स, आप bped किसी भी यूनिवर्सिटी से, किसी भी कॉलेज से या किसी भी स्टेट से अगर आप करते हो तो Physical Education का जो सिलेबस रहता है लगभग सेम ही रहता है, आपको यही सिलेबस देखने को मिलेगा एंड क्वेश्चंस जो रहते हैं वो भी लगभग सेम ही रहते हैं। ठीक है, तो इसका जो आ, ये कितने नंबर का question paper रहता है तो 70 मार्क्स का रहता है एंड तीन घंटे का आपको यहाँ पर समय मिलता है। प्रीवियस ईयर के question paper से आपको आइडियाज़ लगते हैं कि आ, आप जो स्टडी करते हैं उसमें किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, फर्स्ट सेम में, सेकंड सेम में, इस तरह सभी सेमेस्टर में। तो पहला क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर, define physical education, its objectives and importance in present area. शारीरिक शिक्षा को परिभाषित कीजिए, इसके उद्देश्य क्या है तथा आधुनिक समय में इसके महत्व को समझाइए। ये हमारा पहला क्वेश्चन है। सभी क्वेश्चन में सिर्फ पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इन पाँच क्वेश्चन के अथवा में आपको एक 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 क्वेश्चन और देखने को मिलता है। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन है, explain according to your opinion physical education is an art और science and write the relationship with general education. ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक है, आ, अपने शब्दों में वर्णन कीजिए शारीरिक शिक्षा एक कला या विज्ञान है तथा सामान्य शिक्षा के साथ संबंधों को बताइए। ये सेकंड क्वेश्चन हो गया यहाँ पे। अब बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। तो थर्ड क्वेश्चन में describe history of physical education in India after 1947। शारीरिक शिक्षा का भारत में 1947 के बाद के इतिहास को विस्तार पूर्वक बताइए। ठीक है, ये थर्ड क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, bped के जो question paper है उनकी जो Playlist है, Playlist की लिंक आपको हम इस वीडियो के आई बटन में दे देंगे एंड सभी question paper की लिंक आपको जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को ऑन ज़रूर करें। ठीक है, तो थर्ड क्वेश्चन के थर्ड क्वेश्चन के बाद हम देखते हैं यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है नोट्स एनी टू। ठीक है, शॉर्ट नोट आपको यहाँ पर लिखना है किस किस पे, अखाड़ा, व्यायामशाला एंड YMCA, ये तीनों इम्पोर्टेंट है। अलग अलग करके भी क्वेश्चन इसमें पूछा जा सकता है और शॉर्ट नोट में भी इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये हम हो गया हमारा फोर्थ क्वेश्चन। अब बात करते हैं हम फिफ्थ क्वेश्चन की। तो फिफ्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है Briefly explain idealism, pragmatism and humanism in Indian culture of physical education. आदर्शवाद, व्यवहारवाद, मानवतावाद तथा भारतीय संस्कृति का संक्षिप्त वर्णन शारीरिक शिक्षा के अनुरूप कीजिए। ये है क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स है explain sports for all and its role in the maintenance and promotion of fitness. खेल सबके लिए हैं का वर्णन कीजिए तथा शारीरिक योग्यता को बढ़ाने और यक्षावत रखने के लिए खेलों का क्या योगदान है। फ्रेंड्स, ये और अथवा करके भी क्वेश्चन दिया गया है और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर डाल दिया तो आप कंफ्यूज ना हो, सिर्फ फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। ठीक है, एंड सेवन क्वेश्चन यहाँ पर है define the growth and development its importance in physical education. वृद्धि और विकास को परिभाषित कीजिए, शारीरिक शिक्षा में इसके महत्व को बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने क्लासमेट्स को भी वीडियो शेयर करें। एंड अगर आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड अगर आप इन क्वेश्चन पेपर्स की आंसर्स की वीडियोस चाहते हैं, ठीक है, और अगर pdf आप लेना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल में जो सब्सक्राइब बटन है उसके पास आपको ज्वाइन बटन दिखेगा, वहाँ से आप यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप लेने के बाद हम आपको pdf प्रोवाइड करवा देंगे। साथ ही bped के नोट्स की वीडियोस भी आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। ठीक है, तो सात सातवां क्वेश्चन हमने यहाँ पर देख लिया। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। What are the body type and anthropometric difference. ठीक है, शारीरिक प्रकार क्या है तथा इसकी मानवशास्त्रीय भिन्नताएं बताइए। What are the principles of learning and explains learning curve. सीखने के सिद्धांत क्या है तथा सीखने के वक्र का वर्णन कीजिए। एंड लास्ट क्वेश्चन है question number ten, write short notes on. ठीक है, शॉर्ट नोट्स लिखना है, किस पे लिखना है वो हम देखते हैं यहाँ पर। शॉर्ट नोट्स आपको लिखना है सामाजिक एकीकरण एंड नेतृत्व मान्यता। ठीक है, दो पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं शॉर्ट नोट लिखने लिखने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये टेन क्वेश्चन इसमें थे। आ, ये था हमारा paper first history principles and foundation of physical education BPEd first semester 2016 का। और भी हम bped से रिलेटेड वीडियोस आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को ऑन करना ना भूलें। Okay friends, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।